हेलो गाइस, आज हम लोग बात करेंगे एक ऐसे स्टॉक के बारे में जो कि इंडिया की सबसे नंबर वन कंपनी, आ, इस कंपनी के बारे में डिटेल्स जितना भी बात करूँ उतना कम पड़ता है। और आने वाले कुछ टाइम फ्रेम के लिए अगर इस स्टॉक को आपने बाई नहीं किया, आने वाले जो नेक्स्ट कुछ सालों तक के लिए अगर आपने इस स्टॉक को नहीं देखा, आपने इस स्टॉक को नहीं बाई किया है, तो इस वीडियो के बाद में एक डिसीजन ज़रूर लीजिएगा, क्योंकि स्टॉक इतना बेहतरीन परफॉर्मेंस कर सकती है, इनका काम कह रहा है। और इनके जो मैनेजमेंट है उनका तो जो अभी पिछले छः महीने से उनका जो अभी वर्क इन्होंने कंप्लीट किया है, उस चीज़ को देखते हुए आने वाले कुछ सालों के लिए स्टॉक आपको एक बहुत अच्छा रिटर्न्स दे सकता है। ऐसा हमारा नहीं, सभी एनालिस्ट का कहना है। बेशक कंपनी जो है शेयर है अभी थोड़ा सा तेज़ हो चुका है, तो आपको करना क्या है, सबसे पहले स्टॉक का नाम देखना है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड के बारे में। जिन लोगों का ये मानना है कि ये स्टॉक फिर से आपको सोलह सौ रुपये पे दिखेगा, फिर से ये स्टॉक आपको हज़ार रुपये पे, बारह सौ रुपये दिखेगा, तो शायद मुझे ऐसा लगता है कि शायद ये स्टॉक आपको फिर से one thousand two one thousand one thousand two hundred और ग्यारह सौ, बारह सौ, तेरह सौ पे दिखे, ऐसा मुझे बिल्कुल नहीं लगता। हाँ, अगर कोई नेगेटिव खबर आ गई तो बात अलग है, अन्यथा इस स्टॉक को इतना नीचे लेवल्स पे आप बिल्कुल बाई नहीं कर पाइएगा। तो स्टॉक को अपने रेडार पे रखिए। अभी ओवरबॉट जोन पे ज़रूर है, लेकिन स्टॉक यहाँ से और भी तेज़ हो सकता है। और ये स्टॉक अभी आपको इक्कीस सौ चालीस पचास के आसपास में मिल रहा है, स्टॉक इससे भी ऊपर जा सकता है। क्यों इस स्टॉक पे इन्वेस्ट कीजिएगा, इसके कारण मैं बताता हूँ। सबसे पहली चीज़ कि रिलायंस इंडस्ट्री को आप रिफाइनरी और पेट्रोलियम रिफाइनिंग मार्केटिंग और पेट्रोकेमिकल्स पे नहीं देखिए। रिलायंस इंडस्ट्री डिजिटल मार्केट पे भी है, रिलायंस इंडस्ट्री अब रिटेल पे भी आ रही है और रिटेल का जो सेगमेंट है वो इस कदर से आ रही है कि आप इसका आकलन नहीं कर सकते हैं, हम और आप इसका आ, इसका एजुम्पशन नहीं कर सकते हैं। ये चीज़ याद रखिएगा। रिलायंस इंडस्ट्री जो काम लेके आ रही है, इनका जो रिटेल सेक्टर आ रहा, ये कुछ डिफरेंट करने वाले हैं। आपने अमेज़न देखा होगा, आपने फ्लिपकार्ट देखा होगा, लेकिन इनका ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों दोनों काम होने वाला है। ऑफलाइन भी होगा और ऑनलाइन भी होगा। आपको पता होगा इससे पहले इन्होंने एक जो कंपनी खरीदी थी बीच में, जो कि ड्रोन का मैन्युफैक्चरिंग मैन्युफैक्चरिंग करती है, कंपनी का नाम मैं भूल रहा हूँ। तो आप सोच के देखिए कि डिलीवरी के लिए हो सकता है ड्रोन का भी इस्तेमाल किया जाए, तो कितना हाईटेक लेवल का ये डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क ला रहे हैं, इस चीज़ का आकलन अभी तो हम और आप बिल्कुल नहीं कर सकते, बट इन्वेस्टमेंट ज़रूर कर सकते हैं क्योंकि आपके पास पैसा है।
और पैसे हैं तो ऐसे स्टॉक पे लगाएँ जो इंडिया की सबसे नंबर वन कंपनी है। जी हाँ, मार्केट कैप के अकॉर्डिंग रिलायंस इंडस्ट्री भारत की सबसे नंबर वन कंपनी, तेरह लाख करोड़ की market cap, debt free company हो चुकी है, डेट फ्री कंपनी हो चुकी है। इन्होंने डेट चुका दिया, डेटा यहाँ पे नहीं दिख रहा होगा, बट कंपनी के बैलेंस शीट पे आने वाले टाइम पे आपको डेट फ्री कंपनी नज़र आएगी। जिन्होंने, इन्होंने जो डील्स किए हैं रिलायंस जियो का, बहुत सारे गूगल, उसके बाद फेसबुक और विस्टा, बहुत सारे कंपनी है जिनके साथ डील करके इन्होंने अपने डेट को कम्प्लीटली ख़त्म कर दिया है। देखिए क्वार्टर ऑन क्वार्टर अगर बात किया जाए तो रिलायंस इंडस्ट्री का जो प्रॉफिट है वो आपको नज़र आ रहा होगा कि इनके मार्च क्वार्टर का रिजल्ट उतना अच्छा नहीं था, जिसका रीज़न भी इन्होंने कहा था क्रूड ऑयल का आ, सस्ता होना और साथ ही लॉकडाउन का। तो लेकिन जून क्वार्टर पे देखिए रिजल्ट अच्छा हुआ है, तेरह हज़ार करोड़ की प्रॉफिट इन्होंने जनरेट की है। अभी आने वाले टाइम में हो सकता है कि और भी इनको प्रॉफिट होने लगे क्योंकि रिटेल पे आ रही है। तो अच्छा खासा आपको सी ए जी आर भी स्टॉक का नज़र आ रहा दस सालों में सोलह परसेंट, बट इस साल ये स्टॉक सिक्सटी फोर परसेंट चल चुका, अपने रिसेंटली लो से ये एक सौ पच्चीस परसेंट चल चुका है। जी हाँ, आठ सौ अस्सी रुपये का लो लो था और वो स्टॉक अभी कितना पे ट्रेड कर रहा, तो ये ये स्टॉक 2140 पे ट्रेड कर रहा, that means इक्कीस सौ चालीस रुपये पे ट्रेड कर रहा। तो रिलायंस इंडस्ट्री पे आज खबर भी थी जिसके वजह से ये स्टॉक काफ़ी ज़्यादा आज तेज़ हुआ। इस स्टॉक का अगर लो देखा जाए तो लो से इसने लगभग 100 पॉइंट की रिकवरी की है। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ, अगर आप आज का हाई लो देखिएगा तो आपको पता चल जाएगा। लेकिन अभी जो खबर है वो खबर क्या है, तो रिलायंस इंडस्ट्री ने फॉर्मर इंडियन ऑयल के चेयरमैन संजीव सिंह को एज ए ग्रुप प्रेसिडेंट के रूप में यहाँ पे इन्होंने रिक्रूटमेंट किया है। और ये खबर इस स्टॉक को आज काफ़ी ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा तेज़ कर दी है। स्टॉक को ढाई परसेंट की तेज़ी, जबकि स्टॉक पे आ, अगर हम लोग देखेंगे तो 2040 या 2048 का लो इस स्टॉक ने बनाया था और वहाँ से इस स्टॉक ने जो रिकवरी दी है वो स्टॉक का जो हाई है तो 2147 का हाई है, लगभग 100 पॉइंट की तेज़ी इस स्टॉक ने अपने लो से दिया है। अगर अगर चार्ट पैटर्न का स्ट्रक्चर हम लोग देखेंगे तो मुझे ऐसा लगता है कि स्टॉक पे यहाँ से आपको एक बहुत ज़बरदस्त मोमेंटम देखने को मिल सकता है। तो याद रखिएगा, बहुत वॉल्यूम के साथ आज ख़रीदारी हुई है इस स्टॉक पे। मेरा एक डिस्क्लेमर है कि मैं पर्सनली इस स्टॉक पे भी इन्वेस्टेड इन्वेस्टेड हूँ, मेरा इस पे पर्सनल होल्डिंग्स है इस स्टॉक को एक लॉन्ग टर्म के ज़रिए पे। तो मैं आपको डिस्क्लेमर के तौर पे ये चीज़ बता रहा हूँ और आप भी अपना जो डिसीजन लीजिएगा इस स्टॉक के लिए, खुद की डिसीजन लीजिएगा या फिर अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र का सलाह लीजिएगा, उसके बाद स्टॉक पे बनिएगा। बहुत ही ज़बरदस्त प्लान आउट के साथ काम कर रही है और रिलायंस इंडस्ट्री हो सकता है आने वाले दस सालों में एक अच्छा खासा आपको अप मोमेंट दिखा दे।
जो कि आप सोच ना सकें, ठीक है। तो याद रखिएगा रिलायंस इंडस्ट्री को डिसीजन लीजिएगा, फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह लीजिएगा और उसके बाद इन्वेस्टमेंट कीजिएगा। मेरा काम है आप तक अपडेट पहुंचाना। आप अगर सोच रहे हैं कि इस स्टॉक को मैं 1600 पे पकड़ूंगा, 1600 तक आएगा, तो ये कोई अगर नेगेटिव खबर आई तभी आपको 1600 का लेवल दिख सकता। अदरवाइज़ मुझे ये स्टॉक 1800 से नीचे बिल्कुल नहीं दिख रहा अभी रिसेंटली। ऐसी कोई बात ही नहीं कि स्टॉक को 1800 के नीचे जाना चाहिए। ये नीचे का सपोर्ट 1800 और ऊपर तो कहाँ तक जाएगा ये तो अनुमान लगाना काफ़ी मुश्किल है। बहुत ज़्यादा नीचे नहीं आने वाला है ऐसा मुझे लगता है, लेकिन मैं गलत भी हो सकता हूँ, इस चीज़ को मैं यहाँ पे क्लियर करना चाहूँगा। बट एक लॉन्ग टर्म के इन्वेस्टर के लिए बहुत ही ज़बरदस्त स्टॉक साबित होने वाला है ऐसा मुझे लगता है। आपका क्या मानना ज़रूर हमें कमेंट सेक्शन पे कमेंट कीजिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.